पड़ा हेलोजनो एलकेन में मैंने आपको बताया था कि ये दो टाइप्स के रियक्शन देते हैं एक रियक्शन है नुकलियोफिलिक सबस्टिट्यूशन हेलोजनो एलकेन नुकलियोफिलिक सबस्टिट्यूशन रियक्शन भी देते हैं और ये elimination reaction भी देते हैं, तो दो types के reaction हमने पढ़े थे, अभी हम सरफ nuclear flick substitution reaction पढ़े हैं, बढ़ अब पहले first 20 minutes में ने मैं पिछला revise करूँगा ताकि आपको चीज़ें याद आ जाएं, हेलोजनोलकेन के अंदर पहली चीज़ मैंने आपको ये बताई थी, इनकी reactivity के कौन सा molecule जादा reactive है, कौन सा हेलोजनोलकेन, तो उस पर बटा हमने ये बताया था, के जो हमारे पास आयोडो, आयोडो मिथेन है, कार्बन आयोडीन बॉंड जो है, reactivity ऐसे भढ़ रही है, और इस reactivity के बटा भढ़ने की reason ये बताई थी, के जो कार्बन आयोडीन बॉंड है, वो longer होता जा रहा है, और easier to break, उसको break करना असान है, ठीक है, तो reactivity बटा हम discuss कर चुके थे class के from fluoromethane to chloromethane to bromomethane to iodomethane increase हो रही है, due to the increase in the carbon length, carbon halogen bond length, पर दूसरी चीज़ जो हमने यहां पर पढ़ी थी, वो ये थी के, इनकी types क्या है, three types पिटा हमने पढ़ी थी, primary halogenolkane हमने पढ़ा था, primary halogenolkane, वो ये था, के बटा, ये ऐसा halogenolkane है, जिसमें functional group के साथ जो carbon लगा होगा ना, उसको हमने अपनी असानी के लिए एक नाम दिया हुए, alpha carbon देखे, देखे, ये हमारे पास, functional group कार्बन, functional group है, chlorine, chlorine, जिस carbon के साथ अटेच होगा ना, उस carbon को आप नाम दे देते हैं कि ये alpha carbon है, तो alpha carbon के साथ अगर दो hydrogen हो, तो ऐसे halogenolkane को आप बिटा नाम देते हैं, primary halogenolkane, कि if alpha carbon है, इसको hydrogen, secondary halogenolkane के बारे में मैंने आपको ये बताया था, कि secondary halogenolkane, ऐसे halogenolkane है, जिस में जो alpha carbon होगा, alpha carbon उसके साथ एक hydrogen होगा बस, तो बाकी क्या चीज़े अटेच होंगी, बाकी carbons अटेच होंगी, इस इस secondary halogenolkane, राइट, और बटा, tertiary halogenolkane में, tertiary halogenolkane, इसके अंदर बटा, मैंने ये बताया था, कि जो आपका alpha carbon होगा न, alpha carbon, वो directly तीन carbons के साथ connected होगा, जिस तरह के ये है, ठीक है जी, तो इसको आप बोलते हैं, tertiary halogenolkane, तो ये तीन टाइपस बित्तो बटा हमने कर ली थी, फिर हमने इसके कुछ reactions भी किये थे, वो भी मैं आपको जल्दी से revise करवा देता हूँ, कि हमने halogenolkane के कौन-कौन से reaction किये थे, बटा मैंने आपके किस तरह की diagram बना कर दी होगी, के halogenolkane, तो अगर आपने convert करना है, अच्छा बटा फिर मैंने ये बताया था कि ये जो halogenolkane है ना, इसको अगर आपने alcohol में convert करना है, तो दो तरीके हैं, आपके पास convert करने के, first method ये है, कि आप aqueous metal hydroxide से reaction करवा लो, aqueous metal hydroxide, बटा दूसरा method अगर आपने halogenolkane को alcohol में convert करना है, वो ये है कि आप इसका water से reaction करवा लो, सब में heat under reflux तो करना ही है, heat under reflux, यहां पर ही बटा heat under reflux, तीसरा बटा हमने जो last class में पढ़ा था वो ये था, कि हेलो जन्यो एलकेन को अगर आपने amine में convert करना है, amine, तो आप reaction करवाएंगे, एथानॉलिक ammonia या alcoholic ammonia के साथ, और इसमें बटा आपने heat करना है, और साथ में बटा आपने pressure भी देना है, और बटा चोथा जो हमने पढ़ा था, वो है नाइट्राइल, नाइट्राइल में क्या होगा, कि again, एथानॉलिक के साथ, बटा हमने reaction करवाया था, यह हमने last class में किया था, heat under reflux, तो बटा यह थोड़ा बहुत याद आगे आपको चीज़ें, यह reaction तो दबारा करवाने की जूरुत नहीं है, मुझे बता दें, अगर कहते हैं तो मैं देता हूं ठीजिए, या जो आज का निया topic है, हमने असरे में आज जो पढ़ना है, SN1, SN2 के primary halogenual cane किस टाइप की reaction देते हैं, उसका mechanism और tertiary halogenual cane का mechanism क्या है, यह हमारा main topic है, अच्छा बेटा, आज है अब, मैं चल्दी से नहीं बेटा आपको यह reaction करवा देता हूं, जी बेटा, टेस्ट पहले पिरिट में लेंगी, जी बेटा, टेस्ट तो पहले पिरिट में होगा, उसमें यह नहीं आएगा, टेस्ट के नहीं यह नहीं आएगा, टेस्ट में अलकेन, अलकीन, और आईजोमर्स, और मोल, मैं भी class के बाद आपको फोरण एक work sheet send करूँगा, वो आप बस solve कीजेगा, आपको idea होजेगा कि आपका कल का test कैस्ट होने वाल है, अच्छा होगा या नहीं, क्योंकि वोई चीजें उस तरह कि मैं दोबारा पूछूँगा आपसे test ने, टेस्ट परसों नहीं ले लेजए, चलो बेटा, वो बात में discuss करेंगे, अभी class तुब plus, sorry, Cl plus OH-, अच्छा बेटा ये देखें, ये OH- वो अगर ऐसे भी लिखें तो समझ जाएंगे, metal hydroxide की बात हो रही है, वो ऐसे भी लिख सकता है, रेखें, NaOH ऐसे भी लिख सकता है, complete, और sometimes वो metal का, जो metal आइन है, वो शो नहीं करेगा, only OH भी लिख सकता है, तो बात वही है, कोई फरक नहीं है इसमें, चाहे examiner आपको NaOH लिख कर दे, या OH लिख कर दे, आपने क्या करना है, बैटा, आपने तो nuclear flick substitution करवानी है, कैसे, आपको पता है, chlorine is slightly negative, carbon is slightly positive, और heat under reflux, यहाँ पर condition है, तो आप क्या करेंगे, ये OH है, इसको CL की जगार लिखाएंगे, ठीक है, त बन जाएगा CH3, CH2, CH2, OH और साथ में क्या बनेगा, CL negative, ये बटा देखें, इस reaction को कहते है, नुक्लियोफिलिक substitution, ये reaction नुक्लियोफिलिक substitution है, क्यों, क्यों कि ये जो बटा, आपको नुक्लियोफाइल नजर आ रहा था, CL negative, इस नुक्लियोफाइल को OH ने replace कर दिया है, अगर N-OH के साथ करवाएंगे ना, सेम चीज़ बनेगी, आप देखिएगा, अगर आप N-OH के साथ भी लिखते हैं, तो बस फरक ये है कि उपर वाली आईउनिक equation ने नीचे वाली आईउनिक equation नहीं है, तो आप heat under reflux is the condition, aqueous is the condition, आपको मैंने ये बात क्लास में बताईए तो यहां पर बेटा फिर वही काम करना है, यह जो CL negative है, इसको OH negative replace कर देगा, और इस दफ़ा N-C-L आप निकाल दे, N-C-L और ये बन जाएगा CH3, CH2, CH2, OH, तो बेटा देखिए वही चीज़ बनी है ना, तो आपने इस से confuse नहीं होना कि आपको उसने OH लिख कर दिया है, य तो इसलिए इसलिए बेटा आब, मैं नीचे वाली रियक्शन को रब कर रहा हूं, अच्छा आप एक चीज़ आप खुद वैसे सोचें कि यह जो मैंने हैलोजन और इलकेन उपर बेटा लिया हुए, यह primary है या secondary है या tertiary है, तो इसको आप कैसे decide करेंगे, functional group के साथ जो alpha carbon ह उसको देखें जी, और यह देखके बताएं कि alpha carbon के पास कितने हाइट, जी बटा यह primary है, बिल्कुल ठीक है बटा, alpha carbon के पास दो hydrogen है तो it would be primary, ठीक है, इसका नाम मैं लिख देता हूं, this is chloropropane, यह बटा है chloropropane है, ठीक है, और यह क्या बन रहा है यहाँ पर alcohol बन रहा है, तो इस alcohol का नाम है, प्रोपेन 1-0, अब बटे ज़रा देखें, कि अगर हम यही reaction करते हैं, tertiary के साथ, तो reaction तो same होगा, mechanism में आप देखिएगा, difference होगा, reaction ज़रा देखिएगा, यह जी अब मैं tertiary के साथ करने जा रहा हूं, यह देखें, यह मेरा alpha carbon, यह देखें जी, यह इस दफ़ा अगें, हम मैंने इस दफ़ा लिया, tertiary है, और इसका reaction ही बटा मैं, मैं तो मैटल हाइड्रोकसाइड से करवा रहा हूं, तो मैटल आइन, यहाँ पर spectator आइन थैस्टी, उसको लिखने के ज़रूरत नहीं है, तो heat under reflux, और aqueous is the condition, दो conditions होती है, इस reaction में आपको मैंने यह बात बताई है, aqueous का होना भी condition है, और heat under reflux भी condition, तो again बेटा, अब, यहाँ पर यह जो OH है, यह इस CL negative को replace करेगा, और यह OH आजेगा इदर, CH3, CH3, CH3 और साथ में मेटा CL negative निकल जाएगा, कोई बच्चा मुझे इस compound का नाम बता दे, एक तो यह tertiary है, वो तो type of halogenaur alkinin, what is the name of this reactant, बड़ा कोई बच्चा नाम बता है इसका शाबाश, जी बड़ास का नाम बता है शाबाश, नाम क्या होग इसका, वैं दो, ça, ओर, बन, इस लेक्ट the longest, नाद देखेंगे जो बच्चे वान क्लोरो जा हो गलत हों, इस लेक्ट की लांगेस्ट कारबन है, आपको पहले मेन चें तो स्लेक करनी है ना भई, यह आपकी मेन चैं डीरान点 है, अब जो कारबन बाहर ने कर आरे है, वह बरा इसका नाम क्या है टू क्लोरो टू क्लोरो टू मिठाइल प्रोपेन मैंने बैटा क्लोरो इसलिए पहले लिखा मिठाइल क्यों बाद में लिखा क्योंकि M और C में अल्फबेटिकली ओर्डर में आपने देखना है क्लोरो पहले आ रहा है लेकिन अगर आप यह सीक्वंस फॉल प्राइमरी हेलोगेन अल्केन नीचे जो मैंने लिखा है यह आपका टर्शरी हेलोगेन लेकिन आपने एक चीज़ नोट किया कि दोनों एक जैसे रियक्शन देते हैं विद एक्वस अन्य ओएच या एक्वस मेटल हाइड्रोकसाइड के साथ रियक्शन हो रहा है तो एक ज मैकनिजम करने ठीक है तो अब जड़ा मैकनिजम पर आजए और मैकनिजम मैचना करूंगा इसको आमने सामने करूंगा ताकि आप इसमें अच्छा कंपैरिजन कर सकें इस लिए किसे करते हैं जी यह देखें यह तो रियक्शन किया है अब इसका मैकनिजम करें मैकनिजम आपको मैंने बताए था वैसे हम इसका कर चुके हैं मैकनिजम लेकिन यह चलने रिवाइज हो जाएगा आपको पता है बटा कि मेकनिसम के अंदर क्या कैसे ठ्रॉ करनी होती है मेकनिसम के अंदर आपने करली एरो जोन पेर डाइपॉल और चार्जिस यह सब चीज़े अपने रॉ करनी है तो ये कैसे करेंगे देखें यह जी आपका क्लोरो एथेन के जो उपर मॉलीक्यूल लिया हूँ है, यह मैं लिखना हूँ इदर मेकनिसम में आपने बेसिकर नहीं बताना हूँ था रेक्शन हुआ कैसे है यह यह निउक्लियूफाइल हूँ और यहाँ बतान लिखना को अक्सर बच्स सामने लिखते हैं तो बिर वह सामने से अटैक करवाते हैं, जो जो गलत है, वैं को सामने से यह प्याशन है जंख भी भी रिपलियर दोनों निउक्लियूफाईल आमने सामने नहीं आ सकते तो आपने जब भी नुक्लियूफाईल ड्रॉख करने है आप नीचे की तरफ ड्रॉख करेंगे ऐसे यहांपर नुक्लियूफाईल होगा और बटा यहांपर चार्जिस डालना मस्ट है देखिए अब पेर और नेगेटिव चार्ज का डालना मस्ट है अब आप ड्रॉ करेंगे करली एरो फ्रॉम दी लोन पेर टूर्ड थी पॉस्टिवली चार्ज कार्बन और बटा यहां से रेखें अब यह कार्बन ओच के साथ ना बॉंड बनाने जा रहा है निया बॉंड तो इस ने जो वीकर बॉंड है वो तोड़ना होगा तो कार्बन कुलोरीन बॉंड ऊटेगा और आपको मैंने बताया था आपने आगे ना एक हाइली अनस्टेबल एक मॉमेंटरी स्टेज है जो आपने शो करनी है जिसमें बॉंड ब्रेकिंग और बॉंड फॉर्मेशन आप यह देखें बेटा यह आपको मैंने बताया था कि इस तरीके से यह जो कार्बन कुलोरीन बॉंड है यह बॉंड ब्रेक हो रहा है यह बॉंड ब्रेक हो रहा है और उपर नेगिटिव चार्ज डालना मस्ट है उसकी रीजन यह बताई थी कि दो न्यूक्लियो फाइल बेटा यहां पर इस highly unstable जो stage है जो के एक moment के लिए बनती है इसके पास इस टाइम दो न्यूक्लियो फाइल अकटे होगे जिसकी वज़े से आप इसके उपर negative charge डालते है ठीक है जी तो इसलिए यह करने के बाद नेक्स टेप में आपने क्या करना है बेटा नेक्स टेप में आप बस कि जो carbon chlorine bond है इसको तोड़ दें और carbon OH bond आप शो कर दें जो के निया बना है और बड़ा आपको मैंने यह कहा था अब यहां ब्रैक्ट डालने के जूरत नहीं है यहां इसी मैंने डाल दी है यह आपके पास बड़ा फिर मैं आपको इसमें एक और चीज़ यह बताई थी कि इ name of this mechanism sorry name of mechanism is s n 2 अपको एक नोट लिखाये था कि नोट भी आपको लिखाये था कि जो il Says vs www.sn2 type mechanism S से बनता था substitution N stands for nucleophilic 2 का मतलब आपको यह बताया था अच्छा यह बात देर में रखें कि यह सिंगल स्टेप मैकनिजम है बटा आपको यह बात बताई थी कि हमारे जो स्टेबर सने CIS का उसमें यह requirement है कि आपने यह state show करनी है लाजमी mention करनी है बांड breaking और बांड formation वाली otherwise यह single step reaction है तो single step reaction में बताएं कितने molecules involved हैं आप देख सकते हैं दो molecules two species are involved एक OH और एक यह primary halogenual king तो इस two का मतलब बिटा यह है कि two species are involved in this mechanism कि इस mechanism में इस slow step के अंदर दो species involved हैं तो two का क्या मतलब है एक OH और एक halogenual king अगर आपके mind में यह आ रहा है कि हर reaction में दो species involved होती है तो ऐसा नहीं है अभी आप tertiary में देखिएगा mechanism totally different है इससे पड़ागे बात याद आगी है हमने यह discuss की हुई थी पहले इसमें कोई मुश्किल चीज़ तो नहीं है अभी तक यह हम सारा पढ़ कराएंगे अब जो हम पढ़ने लगे है वो आपके लिए नहा होगा ठीक है देखें टर्शरी हेलोजनोल केंस वो कैसे mechanism देंगे मैं पहले reaction लिखता हूँ उसका दुबारा this is टर्शरी हेलोजनोल केंस वेश नेगेटिव के साथ बैटा reaction हो रहा है मैं आपको फिर बताएं तो वो ने वेश भी लिख सकता है अगर ने नहीं लिखा हूँ तो सिरफ नेगेटिव निकाल देंगे और condition क्या होती है यहाँ पर heat under reflux heat under reflux और aqueous ने वेच तो heat under reflux और mechanism इसका reaction यह होगा बड़ा reaction यह होगा कि यह जो OH है ना यह CL की जगा आ जाएगा CL is the nucleophile ना CL के ओपर slightly negative charge है OH के ओपर complete negative है तो एक nucleophile दूसरे nucleophile की जगा आ जाएगा तो यह बटा आपका हो गया reaction mechanism ज़रा देखिएगा यह बात जहन में रहे कि इस टर्शरी हलोजनोल के नाम मैं आपको इसका बता चुका हूँ 2-Cloro-2-Methyl-Propane इसका नाम है 2-Cloro-2-Methyl-Propane और यह टर्शरी हलोजनोल के हैं क्यों? क्योंकि अलफा कार्बन के साथ directly three carbons connected no hydrogen alpha carbon के साथ कोई hydrogen नहीं तो mechanism पर आते हैं mechanism पिटा इसका देखिएगा बोर से यह alpha carbon है center में जी this is alpha carbon alpha carbon के साथ further three carbons connected है तीन alkyl groups है दूसरा alkyl group पिटा यह है और तीसरा alkyl group यह है और यह एजिक कलोरी अब देखिए एक तो उवेश नेगिटिव है नहीं ऐसे देखिए फ्रंट से मैंने आपको कहा है attack नहीं करवाना कभी भी क्या reason बताईए अपी बच्छा बता सकता है क्यों फ्रंट से यह arrow गलत होगा भई जी शाबाश फ्रंट से यह arrow लगाना क्यों गलत है यह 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 जी ओएच नेगिटिव विद लोन पेर और यह बटा अप्रोच करना चाहता है इस कार्बन की ओपर यह जो आपको नजर आ रहे हैं एक जी ज़रा गोसे देखें क्यों यहां पर आपको यह तीन bulky groups bulky groups कहते हैं बड़े size की groups यह तीन bulky groups आपको नजर आ रहे हैं यहां पर यह नहीं नजर आ रहे हैं बताएं जरा bulky groups are present bulky group होने की वजह से but due to the presence of bulky group this OH is unable to attack on this electrophilic carbon है ना बेटा इस इन तीन bulky groups की बड़ा से जरा गोर करें यह देखें इस positively charged carbon को ना इस positively charged carbon को तीन bulky groups ने surround किया हुआ है उपर से भी नीचे से भी right से भी सामने nucleophile है उसने भी तो क्या यह OH इस center वाले carbon पर अप्रोच कर सकता है या नहीं कर सकता है यह बात मुझे बता है यह सरुनो नहीं कर सकता ना बेटा नहीं कर सकता है अब इसका effect अब क्या होगा इस लिए बेटा इस लिए अब यह reaction का mechanism उस जैसा नहीं होगा जिसरे आप सोचने है वैसे नहीं होगा तो first step में अब कुछ भी नहीं होगा देखें आपने बताना है कि फर्स्ट अपने यह होगा कि आप इसको polar solvent में dissolve करेंगे polar solvent कोई भी ऐसा solvent होता है जिसमें poles बने हो आप for example water को मैं कहूंगा तो water is a polar solvent H is positive, H is negative poles बने होएं ना तो आप क्या करेंगे बेटा किसी भी polar solvent में अपने इस molecule को dissolve करेंगे तो होगा क्या ionization होगी यह molecule ना ionize हो जाएगा कैसे ionize होगा इसमें bond breaking होगी देखें यह जो आपको यहां नजर आ रहा है ना carbon chlorine bond यह टूट जाएगा heterolitically यह देखें ऐसे क्योंकि polar solvent इसको ionize करेगा polar solvent का बेटा जो positive pole होगा ना polar solvent को जो positive pole होगा वो स्रील को अपनी तरफ खेंचेगा जिसकी वरे से carbon chlorine bond तूटेगा राइट तो carbon chlorine bond heterolitically यहां पर तूटेगा तो आप यह arrow show कर दें कि यह carbon chlorine bond तूटने जा रहा है और यह आप देखिएगा बेटा क्या बनेगा यह जो बेटा आपको center में carbon नज़र आ रहा है जो मैंने green color से भी लिख है यह जो carbon है इस से chlorine तूट गया और यह तीन तीन जो methyl groups है ना बेटा यह तीन methyl groups यह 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 आप इस carbon के साथ दगा देंगे one two and three और इस carbon के ओपर charge डालेंगे आप positive का और साथ में क्या बनेगा CL negative क्यूं ऐसा हुए जी देखें ऐसा क्यूं हुआ है क्यूंके carbon chlorine bond हेट्रोलिटिकली तूट रहे chlorine is more electron negative than carbon तो जब यह bond तूटेगा तो chlorine carbon का electron भी साथ दे जाएगा जिसकी वज़ास से जो carbon का एक electron loss हो गया loss of electron की वज़ास से जो positive जो partial positively charge carbon है वो complete positive में जाएगा यह बात समझने वादी है यहां देखें carbon के उपर चार्ज था slightly positive ना और अब carbon के उपर चार्ज है completely positive क्यों ऐसा हुआ क्यों completely positive में गया क्योंके बेटा जो यह chlorine आपको नजर आ रहा है यहां पर यह chlorine carbon का electron लेके चला गया ठीक है और loss of electron हो गया carbon से तो carbon is complete positive और chlorine is completely negative यह बात जरा देखिएगा यह यहां पर chlorine partial negative था है यहां chlorine completely negative है अब बेटा एक सी जरा देखें आपने alkenes के topic के अंदर कार्बो केटाइन की types पड़ी थी कोई बच्चा मझे बता सकता है यह कौन सा कार्बो केटाइन है जिसमें positively charged carbon तीन कार्बन से connected है यह कौन सा कार्बो केटाइन होगा भाई कि यह stable कार्बो केटाइन होता है यह unstable होता है यह बन रहा है stable चीज़ बनती है ना तभी तो यह बना है क्योंकि यह stable है अच्छा बदर देखें फर्स टेप में फर्स टेप जोने है यह बात जहीं रहा है कैसे पदा चला स्लो स्टेप है आज के बाद याद रखिएगा कि bond breaking is always slow step this step में bond break हो रहा होता है na bond breaking is always slow step bond breaking हमेशा slow step होता है इसलिए first step is this slow step और अब second step में बेटा यह होगा second step में यह होगा यह जो tertiary कार्बोकेटाइन बना है ना CH3 CH3 and CH3 plus अगर आपको वैस्पर थेरी थोड़ी सी जहन में हो के ऊपर जो कार्बन था ना बेटा ऊपर जो कार्बन था यह वाला यह जो कार्बन आपको नज़र आ रहे है इस कार्बन को सर्जी यह फर्स मेकनिजम वापस करवा देगी पर एक मिट पहले यह सुन लो ना फर्स मेकनिजम भी छोड़ दो मौमीन अभी सेकिंड यह इस को जड़ा बात सुनो जो मैं भी बता रहूं उसमें मैं वापस आ जाता हूं पहले यह बात सुनो भी और से बढ़ेगे देखो मौमीन आ भी बताओ कि यह जो कार्बन इसको मै सब्सक्राइब नीचे देख के बताओ कि कार्बन के साथ कितने गुरॉप सटैंगल भड़ गया तो जो नीचे नहीं आएगा तो अब नीचे वाले स्लिप में क्या होगा ओएच ओएच विल एटेक ऑन दिस पॉस्टिवली चार्ज टार्बन अब अराम सहाब आप कहेंगे बल्की गृूपस भी तो है अब भई अब बल्की गृूपस हैं लेकिन बांड अंगल भड़ गया एक नुक्रिफाइल जो निकल गया है तो बांड अंगल भड़ गया है अब वेच इसके ओपर अटेक करेगा किसके ओपर इस पॉसिटिवली चार्ज कार्बन के ओपर और यह फास्टेप है क्यों फास्टेप है बांड फॉर्मेशन हो रहा है और ऑपसिटली चार्ज आइन्स एक दूसरे को एट्रेक्ट कर रहे हैं तो फास्टेप होने की वज़ए से आप अब यहां क्या होगा देखें कार्बन ओवेच बांड बन गया CH3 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 बड़ यहां पर एक कंसेप्ट है जो मैं भी आपको दूँगा डका रेकिन मैकनिस stiff का लेकिन में वह कन on this electrophilic carbon due to the presence of bulky groups कि जो center में आपको carbon नज़र आ रहा है इसके ओपर attack नहीं कर पाया था OH क्योंकि ये आपको तीन bulky groups नज़र आ रहे हैं तो OH के पास कोई OH को इतनी space नहीं मिल रही को इस carbon पर approach कर सकी तो फिर क्या हुआ, reaction कैसी हुआ कि आपने इस tertiary हारीजन को polar solvent में dissolve किया ionization हुई और carbon chlorine bond हेट्रोलिटिकली तूड किया और formation of secondary carbocatine बना and this step is the slow step, ये slow step था बेटा फिर second step में क्योंकि bond breaking is always slow फिर second step में बेटा क्या हुआ, कि जब ये tertiary carbocatine बन गया तो फिर क्योंकि आप bond angle भड गया है तो ओष नेगेटिव अब अटेक करेगा इस positively charged carbon पर और ये आपका बेटा mechanism हो गया है second step is the fast step, अब सिरफ ये सुन लें जो note मैं लिखने जा रहा हूँ, वो note ये है कि tertiary, वो कहेगा न आपसे कि name of the mechanism name of mechanism सर ये आपने जिसे लिखे है टेश्री का बोगटाइन ये साथ लिखना जुरूरी है बटा, mechanism के अंदर labeling लाजमी नहीं है लिख दोगे तो ठीक है नहीं लिखोगे marks नहीं कड़ेगा मैंगने आपको बता है कि mechanism में marks होंगे curly arrow के, dipole के, charges के और कहीं पर अगर कोई sign आ रहा है मैंने उपर लिखा था, curly arrows के, loan pair के dipole और charges के वास इन चीजों के मांके से, अच्छा बटा, यहां पर वासे वासे गिलानी मुझे बताओ, यहां पर यह वन का क्या मतलब है आप, S से बन गया substitution, N से बन गया nuclear flick, one का क्या मतलब होगा सर्व एक स्पिशी नवाल्ड है बताओ, slow step में how many molecules are involved, slow step में कितने molecules involved, इस पिए यह वन बता रहा है भई, इसको लिखें जड़ा, के tertiary halogenu alkane, tertiary halogenu alkane, give SN1 type mechanism, SN1 का क्या मतलब है, S stands for substitution, N stands for nucleo, one का मतलब है के one molecule, one molecule is involved in slow step, but a slow step का एक और नाम भी याद रखेगा, rate determining step, बड़े देखें, slow, इसको one two कह रहा हूं, क्योंकि one molecule is involved in slow step, slow step के अंदर एक molecule involved है, ठीक है, जब के, मुमिन आप कह रहे थे कि जड़ा पिछला mechanism, यह जड़ा देखो जी पिछला mechanism, इसके जड़ा देखें जी, कि यहां जो bond break हो रहा था, इसमें कितने molecules involved हैं, जी बताओ दो, दो, इसलिए यहां पर हमने क्या लिखा था, two, के in slow step, two molecules are involved, two species are involved in slow step, ठीक है, अब यहां पर यह चीज़ जानने बड़ी लाजमी है, प्राइमरी हलोगेनल के हमेशा SN2 टाइप reaction देंगे mechanism, प्राइमरी हलोगेनल के SN2 टाइप mechanism को follow करेंगे, प्राइमरी हलोगेनल के हमेशा SN1 टाइप mechanism को follow करेंगे, तो पीछे रहा गया secondary, तो secondary के बारे में क्या कहते हैं, बैटा, secondary जो है, वो दोनो, secondary जो है, वो दोनो जो है, mechanism को follow कर सकते है, SN1 as well as SN2, ने समझाई आई यह बार, तो पिर उनका reaction किस तरह होगा, मतलब fast होगा या slow होगा, आपकी मर्जी है उजीद, आप secondary हलोगेनल के लिए, अगर आप यह वाला mechanism follow करना चाहते हो, पहले उसमें कार्बो केटाइन बनाओ, और second step में OH का reaction करवाओ, यह भी चल जाएगा, अगर आप secondary हलोगेनल के में यह व प्राइमरी जो है, प्राइमरी क्या करेगा, प्राइमरी हलोगेन, प्राइमरी हलोगेनल केन, गेव, एसन टू टाइप mechanism, अच्छा, तरश्री हलोगेन, तरश्री हलोगेनल केव, एसन वन टाइप mechanism, प्राइट टेस्ट जो हैना, अगर आप लोगों को मसला है, तो मैं टूजडे के ले लूँगा, स्कूल के बच्छों की बात कर रहा हूं, ठीक है, अगर मसला है, तो मैं एक दिन लेट कर लूँगा, ता कि आप टेस्ट ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, स्केंडरी हलोगेनल केन, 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 स्केंडरी हलोगेनल क टू टाइप मेकनिजम है तुरी आप मेकनिजम है अगर आप ने इसके पिक्चर ले ले लिए ऐसक बेट विट अ मिनुट बड़ा ये इसकी पिक्चर ले ले अगर लेनी है मैं इसको स्क्रीन को थोड़ा सा मैंवो कर रहा हूं ताके दो तीन दफ़ा आपको पिक्चर लेनी पड़ेगी इसकी ले लिए बड़ा पिक्चर आप लोगों ने अच्छा बेटा अब यह SN1 इसकी लेले जिस पर मैंने सब यह बताया है कि प्राइमरी हेलोगनो अलकेन हो या टर्शरी हो रियक्शन्स दोनों एक जैसे देती हैं यह बताने का मक्सद हैं आप ठीक है अच्छा बेटा अब आए मेकनिजम के उपर यह जी आपका जो प्राइम जी और लास्ट में बेटा यह है आपका टर्शरी हेलो जैनुवल के एक मिनिट एक मिनिट जी बेट अब वेट ले लिए बेटा जी अच्छा जी अब एक चीज़ बस में आपको बताने है आप इन नोट्स को देखके बताएं केस में कौन सा मेकनिजम है जो सिंगल स्टेप में हो रहा है जो दो स्टेप में हो कौन single step में हो रहा है और कौन double step में हो रहा है जब two step में कोई reaction होता है na तो उसके लिए जो इनरजी परुफाइल डाइग्राम है वो ऐसी आती है, उसमें दो इनरजी हमस आते हैं, यह ज़रा देखिएगा, यह आपको मैं अनरजी परुफाइल डाइग्राम बता रहा हूँ, बड़ाए इसमें आपको, मैं इसको ज़रा सही करके बनातु हूँ, तो कितने energy हम मिल रहे हैं? सर जी दो दो यह स्टेप में हो रही हैं उनके लिए दो energy हम सुनगे तो अगर आप से पूचे बताएं जी कि primary हैलोगेन या tertiary हैलोगेन किस के लिए energy profile diagram ऐसे होगी तो आप कहेंगे tertiary हैलोगेन के लिए यह diagram होनी चाहिए क्यूंकि जो टर्षिरी हेलोगेन है उसके मैकनिजम में दो स्टेप होते है पहले स्टेप में कार्बो केटाइन बनता है इदर तरजी प्राइमरी नहीं होता है S&2 S&2 तो प्राइमरी होता है मैं स्टेप्स की बात कर रहा हूँ स्टेप्स वो कितने step में हो रहा है तो इसके लिए ऐसे reactions जो दो step में होते हैं उनके लिए दो energy humps आपको मिलती है और ऐसे reactions जो एक ही step में हो रहे हैं फार एक्जेमपल प्राइमरी हेलो जैनो एलकेन है तो प्राइमरी हेलो जैनो एलकेन के लिए जो आपको इनर्जी प्रोफाइल डाइग्राम वही जो आपको लेवल्स में बनाती है ऐसे होगी भई ठीक है यहाँ दिखें यह एक हेँस ही हम पहना इसके वहां ते मिले स्टेप प से पूशता है कि से प्राइमरी हफ्लोग केश फैंड और टर्शीयर हास के लिए इनर्जी पुरॉफाइल डाइगरएं और यहां तक कलियर हम दबार दिखा सकते हैं जसमें दो एनरजी हमस्ते हैं यह देखे यह जी निजला है महनुश जी सर थांक यू अच्छे मैं आप आपको इस तरह करता हूं एक दफार दुबारा इसको साइड बाइसाइड बनाता हूं ताकि आपको ने इसकी पिक्चर माइंड में याद हो ज SN2 कोन देगा? Primary. Hello जेनोल केंड. SN1 कोन देगा? T tertiary. Hello जेनोल केंड. अच्छा इसमें मैं कार्बन चर्म यूज़े कर रहा हूं आरउं का मत्तलब होता है कार्बन चर्म आर मीन carbon chain तो मैं R का term यूज़ करूँगा R CH2 CL OH negative Aqueous यह मैं वो बता रहूं कि आपने exam में कैसे लिख करा आना यह suppose reaction था तो आपने exam में mechanism कैसे लिखना है यह देखें इसको बस याद कर लें मैटा है कि अच्छे त्वीके से कि यह देखेंगे और यह कौन स ओगा जी बताएं माहनूष यह कौन सा healthcare cancer primary or secondary और क्यूं है किEst Himalusa torture तो hydrogen Hazouan कि कॉन सांधेल किमें होका यह प्रामरी होगा जी बेटा अब देखे Part 4 ller don बैर नीशह 1 स्कश में नशिए और लोन पेर यहां से एरो इदर और फिर आपने आगे वह एक स्टेट दिखानी है मोमेंटरी स्टेट जो के नैनु सेकंड्स के लिए बनेंगी यह यह बांड जो फो बिरेक होता हुआ दिखाएं यहां पर यहां पर बांड बनता हुआ दिखाएं और उपर नेगेटिव निकालना नहीं भूलना जो यह बताएगा कि दो नुक्लियो फाइले कट्छे होगे हैं और नेक्स स्टेप के अंदर बेटा आप इसको CH2 और यह OH और CL निकालने हैं और इसको हम SN2 कह रही हैं टू क्यों कह रही हैं कि टू मॉलिक्यूल्स यह सिंगल स्टेप मेकनिजिए मैं यह सिंगल स्टेप है तू मॉलिक्यूल्स आर इंवाल्व यह तू स्पीशीज आर इंवाल्व इन स्लो स्टेप स्लो स्टेप का दूसरा नाम है रेट डिटर्मिनिंग स्टेप और एसन वन कैसे होगा देखें एसन वन के लिए मैंने आपको कहा कि आप इस तरीके से टर्शिरी हैलोजनो अलकेन लेंगे और यह ओएच एक्वस फॉर्म में बेटा लेना है हीट अंडर रिफलक्स यह आर का मतलब है कार्बन चेंड राइट और यह आ जाएगा और यह स्यल नेगिटिव आप इसका मेकन बना रहा हूं ताकि आमने सामने आपकी हो जाए ठीक है एसन वन और एसन टू आपको दोनों में डिफ्रेंस बता चले क्लिरली आप देखें बल्की ग्रूप्स है ना आप यह बात नहीं भूल नहीं कि टर्शिय हलोजनो अलकेन में बल्की ग्रूप्स आर प्रेजेंट तो बल्की ग्रूप्स होने की वज़ासे बल्की ग्रूप्स होने की वज़ासे अब क्या होगा के एक में इसको थोड़ा बड़ा करके लिखता हूं बेटा यह ऐसे है अब देखें बलकी ग्रूप होने की वज़ाँ से ना ओवेश तो यहां पर अप्रोच ही नहीं कर पाएगा बेना को बताया था ओवेश क्योंकि यह बड़े साइस की ग्रूप लगे हुए ऐसे तो ओवेश यहां इस कार्बन तक नहीं पहुंच पाएगा राइट तो इस लिए अब यहां पर मेकनिजम चेंज है तो फर्स ट्रिप में यह पोलर सॉल्मेंट में आप जब इसको ही तोनेट किया था अर बेटा यह कोई ओनिपको आर कि करबन चेन हो ना अलकायल कलूप के लिए आफ आर का वर्ड यूज करता है अलफबेट ईूस करती है और मिन करबन चेंड जब आपने एक ना शो करना हो ना मोमिन जब आपने यह ना शो करना करण की लंबी है तो अब आर लिग देते हैं आर का मतलब है कोई भी कार्बन चेंज जितनी भी मर्जी लंबी कर ले इसमें यह हुआ था कि आपके पास यह चीज बन गी थी कार्बो केटाइन और साथ में सील नेगेटिव बन गया था एक्वस फॉर्म में यह फॉर्स टेप था बेटा और सेकंड स्टेप में यह हुआ कि यह जो कार्बो केटाइन बना है पॉजिटिबली चार्ज कार्बन इसके ओपर बिटा अब देखें स्पेस बन गी है ना तो अब ओष नेगेटिव इसके ओपर आकर अट्रैक करेगा ऐसे और यह आपका में शोनी करना है जो पोलर सॉल्वन्ट है वो जो अट्रैक्ट कर रहे सील जो पारस ने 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 व भोशो नि करना और मैंस लिए इसलिए बना है कि आपने एक्जेंबर क्रने बस आपने एकजाम बना करने बस बागी कुछ भी आपने Mine से फिस्वार डिकषफटर बिटा फ़र्स वन इस रिवर्सिबल वेट लेकिन अगर önem सो रिवर्सिबल शों कर ने हम करते हैं तो मांक्स देडें लेकिन लिखने टूड अच्छा है में करिस्बर ने जो मार्क्स काटे का बिट अब सब्सक्राइब में और ये दो step में हो रहा है ज़र इसके लिए जो energy प्रफाइल डाइगरम में आपको बना कर दी थी वह ये बनाई थी कि दो step में जब reaction होगा जी पेटा Sir इसके step two में keyboardsome को कु entr up करते हैं भाज वो तो reaction नहीं कर रहा हुआ तो इसलिए second step में आप वो शो करके दिखा रहे हैं कि carbon के साथ OH कैसे लगा अच्छा ठीक है sir अच्छा why this is SN1 बेटा why this is SN1 1 का क्या मत्तब है यहां पर one molecule involved किसमे किसमे one molecule और यह slow step है भाई यह slow step bond breaking is always slow step और जो bond formation है जहां पर bond बन रहा है दो आइंज एक दूसरे के करीब आ रहें that is bond formation और वो fast step होगा अच्छा बेटा अब हम आगे और कोई चीज नहीं पढ़ेंगे मैं आपको बस एक दूसरे और बताऊं अलकीन से related आप लोग ने बेटा अलकीन की प्रैक्टिस तो क्यों ही है ना या नहीं जीजर अच्छा अब देखें सिर्फ ना मैं आपको यहां पर बेटा यह किरा दू पोली मेरेजेशन का एक वो टॉपिक रवाइस हो जाएगा और यह आपने ओ लेवल से पढ़ा हुआ आपको याद है additional polymerization जी याद है polymerization आप लोग ने पढ़ा है याद नहीं है अगर नहीं याद तो यह सुने कि polymerization क्या होती है polymerization यह होती है कि when small molecules are chemically combined together and form a large molecule then it is called polymerization but small molecules chemically combined होंगे large molecule बनेगा इसको आप कहते हैं polymerization और small molecules के लिए एक word यूज होता है कहते हैं monomers small molecules के लिए word हम यूज करेंगे monomers large molecule के लिए हमें term यूज करेंगे polymer यूज के लिए इसकी एक बीड़े जिए जो इसकी आप ने अपने इसमें करने जी कि वन्स्माल मॉलीकूल आर् chemically combined together and form a large molecule then it is called polymerization क्या मतलब जिसका इसका इसकी ना वीड़ाद दो ताइब ती अगर आपको याद हो ओ लेवल्स में आपने इसकी दो टाइप पड़ी थी पॉलीमराइज़ेशन की दो टाइप आपने पड़ी थी एक एडीशनल और एक थी बैटा कंडेंसेशन घी ठीक है हमारे इस लिबस में एएस में एएस केमिस्ट्रि में सिर्फ एडीशनल है ए- सब्सक्राइब करो कोई आएडीशनल पुलीमर इस वालो कोई बैनेंड मोक्तर भी मोलिक्वारीज़न केंदर मोनोमर्स जो होंगे ना आपके मोनोमर्स मस्ट बी अलकीन, मस्ट बी अनसैचुरेटी एडिशनल पॉलिमराइजेशन के लिए जो आप मोनोमर्स यूस करेंगे उनमें कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड का होना मस्ट है कैसे? एग्जैमिनर आपको कहता है कि ड्रॉदी स्ट्रॉक्शर आफ ड्रॉदी स्ट्रॉक्शर आफ पॉली प्रोपीन का स्ट्रॉक्शर ड्रॉद करें तो पता है क्या करेंगे? आप इसमें पहले देखेंगे कि पॉली प्रोपीन में ये किस से मिलके बनना है? पोली का तो मत्तब होता है many poly mean many तो basically आपको समझा आ रहे हैं का अच्छा ये तो प्रोपीन मॉलिक्यूल से मिलके बना है तो प्रोपीन मॉलिक्यूल का structure तो आप फुरन बना लेंगे के प्रोपीन होता है CH3 CH double bond CH2 ये आप लोग यहां से pick कर लेंगे कि इस इस प्रोपीन प्रोपीन का आप को पता होगा formula C3H6 और ये बेटास का structure बन जाएगा structure कैसे draw करेंगे प्रोपीन का वो देखें प्रोपीन की मैं पूरी एक्वेगन लिक्टर दखाता हूँ जब भी आपने polymerization का reaction show करना हो सबसे पहले बेटा आप mix करेंगे ना तो पॉली प्रोपीन बनेगा तो ये जो monomer है यहां पर प्रोपीन monomer को ड्रॉपीन का यूनीक सा style है वो ज़रा सीख ले कि monomer कैसे draw करके है carbon carbon double bond उसको आप पहले लिखेंगे ऐसे करके ये जो double bonded carbon होगा ना इसके साथ कितने hydrogen लगे हैं दो तो ये दो hydrogen बेटा आप उपर नीचे ऐसे draw करेंगे इस साइट पर देखें दूसरी साइट पर ये जो double bonded carbon है इसके साथ कौन से group लगे होगे हैं एक hydrogen लगा हुए और एक क्या लगा हुए methyl group लगा हुए ची तो ये आप लगा देंगे structure बनाते जाएंगे जब भी monomer draw करना है तो ये जो double bonded carbon है ना इसके उपर नीचे groups लगाने है राइट लेफ पर नहीं लगाने तीक है वरना आपका polymer आपसे नहीं बनेगा तो ये देखेंगे जो उपर मैंने प्रोपीन लिखा था नहीं इसको मैंने arrange किया है monomer की form में उपर नीचे लिखा है देन एक और monomer में लिखने जा रहा हूँ है इसी style से लिखोंगे देखो H H H N C H 3 आप जितने मर्जी में बढ़ते हैं कि polymerization में ना thousands of monomers mix होते हैं लेकिन हम जहरी बात है उतने सारे नहीं लिखेंगे हम तो सिरफ दो को लिख लेते हैं चलें अब आपने क्या करना है बेटा पॉल polymer लिखने का तरीका ही होता है कि आप पहले square bracket डालें कितने कार्बन है यहाँ पर टोटल carbon कितने है चार तो आप बेटा इन चारों carbon के दरम्यान single single bond कर देंगे क्योंके बेटा देखें mechanism ना इसका हमारे slaveust में है नहीं किक है तो mechanism अगर slaveust में है तो आपको जानने की जूरुत नहीं है बस आपने यह करना है कि जब भी polymer draw करना होगा तो मोनोमर्स के अंदर यह जो double bonded carbon है इनको खतम कर देंगे और चारों carbon के दरम्यान single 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 bond आ जाएगा तो इसको समझने के लिए मैं इस तरह के arrows draw करता हूं कि यह जो double bond है ना बेटा यह जो मैं शो करता हूं green color से यह यह double bond इधर शिफ्ट हो जाएगा और यह जो आपको double bond नज़र आ रहा है यह और आगे चले जाएगा अब बेटा देखिएगा यह carbon single bond carbon then बेटा carbon और फिर carbon और फिर यह और यह बेटा उपर नीचे groups बही आएंगे देखें groups में कोई changing नीचे नीचे एच फिर उपर एच है बेटा नीचे भी एच है then उपर मिथाईल आ रहा है red color से लेकिए मिथाईल एच फिर एच और यह एच और यहाँ बेटा एंड डाल देते थे आप तो यह बेटा इस तरीके से आपने polymer ड्रॉ करना है एक और एक्जेंपल में आपको करा देता हूं एक और एक्जेंपल करा देता हूं ताकि मजीद पता चल जाए वह आपसे कहते है जी के ड्रॉ भी तर एक मिन उपर करें नोट डाउन कर लो यह लो बेटा कि आपने जो लेवल से पढ़ा है नहीं हंड़ेट परसंट वही है कुई चेंजिंग नहीं है इसके डैन बेटा जी सिर अच्छा मैं आपको एक और बस एक्जेंपल करा तो फिर हम क्लास खत्म करते हैं ड्रॉधी पोलीमर आफ बीट इन के न पोलीमर बनाए आप देखें पहले बीट इन का स्ट्रक्चर ड्रॉट करें 1, 2, 3, 4, ग्युटु in है, कार्बन, कार्बन, डबल बाद में ड्रॉटु इन है, पहले बिटा इस तना का स्ट्रॉक्च्चर ड्रॉफ कर ले फिर हम पोलीमर बाद में ड्रॉफ करते हैं, यह इसका आपने में स्ट्रॉक्चर ड्रॉफ कर लिया। अब आप मोनुमर की ओर में लिखने का तरीका होता है कि आपने लगा हुए उसी तरीके से दूशरे बांडी कार मन के साथ देखें एक हाइडूजिन लगा हुए वर एक मिठायल लगा हुए ये बैटा जब आप इस तरह लिख देंगे ना आपको कोई मस्वाई नहीं होगा पॉलीमर बनाने में अब आपने जितने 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 दफार रिपीट करना चाहते हैं आप कर दें जितने दफार जितने रिपीटिंग यूनेट वो कह रहा होगा आप उतनी दफार लिखते जाएंगे चलें दो दफार फिर कर देते हैं अब अगर आपने पॉलीमर ड्रॉ करना है तो क्या करेंगे बैटा इन चारों कार्बंस के दरमियान सिंगल सिंगल बॉंड कर दें चारो यह देखें बैटा एक सीज़ आपने ओ लेवल में जो सीखिए वो यहां भी पूछ सकता है रिपीटिंग यूनेट वो कहेगा जी यह पॉलीमर बताएं इसमें रिपीटिंग यूनेट कितने हैं आपने दो कार्बंस के बाद यूनेट को रिपीट कर रहे होते हैं देखें आपने मोनोमर लिया है तो इस स्ट्रॉक्चर में दो दफा आपको रिपीटिंग यूनेट नजर आ रहे हैं तो यह बेटा आपका है एडिशनल एडिशनल पॉलीमराइजेशन ठीक है सम्टाइम्स वह आपको इस तरह कर सकता है कि यह देगा स्ट्रॉक्चर इस तरह का हाँ जी अब आपसे कहेंगा बताएंगी कि इसमें रिपीटिंग यूनेट क्या है बेटा क्या चीज बार बार रिपीट हो रही है तो आपको मैंने यह कहा है कि दो कार्बंस के बाद ना चीज रिपीट हो रही होती आप जरा देखिएगा यह पॉलीमर है ना आपसे वह र चीजे नहीं है ऐढ़िए अगर आपको यहां मुश्गल हो रही है इस कार्बन के साथ कैके एक क्लॉरी नहीं हाइडिग में आगले कार्बन के कार्बन के साथ एक कार्बन के साथ तो बतांए पिता क्या यह दोनों सम्द यूनिट नहीं है जो बार बार रिपीट हो रहे हैं आगे यूनिट और यउनिट सेम है यह नहीछ सेम चे सेम है तो आप मनोमर कैसे बना थे भश्य पोलीमर से मोनमर कैसे बनाएंगे पहला काम आपने रिपीटिंग यूनेट को मार्क कर लिया रिपीटिंग यूनेट कर लिया रिपीटिंग यूनेट मार्क कर लिया रिपीटिंग यूनेट मार्क कर लिया रिपीटिंग यूनेट में कार्वन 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 डेबल बॉंड लगा दें यह जी यह आपका मोनोमर बन गये ठीक है यह याद है यह काम आपने ओ लेवल्स में किया हुआ था जी से ठीक है बेटा तो आज के लिए इतना काफी है तो बाकी इंशालला हम कल के लास में डिस्टस करेंगे ठीक है अब मैं वर्क्षिट आपको सेंड करूंगा वह लाजमी क होंगे वह बेरा किजिएगा टेस्ट इंशालला ट्यूजडे को होगा